जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ निकल के आ चुका है। आपको यहाँ पे बताएंगे कि ITBP की भर्ती निकल के आ चुकी है। 2024 की ये भर्ती है, आपको पता ही है, जो कि आपकी काफ़ी अच्छे पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। 500 से ज़्यादा पदों पर भर्तियाँ यहाँ पे निकाली गई है। दोस्तों इसको भी आपको बताने वाले हैं कि कौन-कौन से पद यानी कि भर्ती में कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल के पदों पर और सब इंस्पेक्टर के पदों पर भी भर्तियाँ आपकी निकाली गई हैं। किस प्रकार से फॉर्म को आवेदन करना होगा, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, सारी जानकारी दी जाएगी। सिंपल सिंपल आपके पास अगर 10वीं पास भी हैं तो भी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। एज यहाँ पे आपको बता दिया जाए तो 18 वर्ष से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन भी कर पाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि 800 मीटर की रनिंग बिल्कुल 4 मिनट 45 सेकंड में कंप्लीट ही करनी होगी आपको। ऑल इंडिया जॉब है दोस्तों, महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। अंतिम तिथि क्या होने वाली ये भी आपको बताएंगे। इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपको ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को बिल्कुल आपको आवेदन करना होगा। आइए लेके चलते हैं जो ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर भी बिल्कुल आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे और फॉर्म को आवेदन करके भी आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहेगा। दोस्तों आपको बता दिया जाए कि जो भी चैनल पर नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आएगा आपको तो आप बेहिचक कमेंट कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। तो चलिए लेके चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर। तो आपको यहाँ पे लेके आ चुके हैं, आप देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे दोस्तों आपको बता दिया जाए कि ये जो भर्ती निकाली गई है बिल्कुल आप सभी के लिए लाइव प्रूफ दिखाएंगे। एग्जाम डेट कब होने वाली है, यानी कि एग्जाम कैसे होगा, किस प्रकार से फॉर्म को आवेदन करना होगा, महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे या नहीं, सारी जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे फॉर्म को आवेदन बिल्कुल आपको ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए भी भर्ती निकाली गई है और नॉन ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए भी भर्ती निकाली गई है। दोस्तों आपको बता दिया जाए इस भर्ती में आपकी जो यहाँ पे पोस्टें निकाली गई हैं वो भी कितने पदों पर निकाली गई हैं ये भी बताया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इंस्पेक्टर के पदों पर जो भर्ती निकाली गई यानी कि इंस्पेक्टर टेली कम्युनिकेशन के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है वो ग्रुप बी की भर्ती है। और हेड कांस्टेबल टेली कम्युनिकेशन और कांस्टेबल की जो भर्ती निकाली गई वो ग्रुप सी की भर्ती है। यानी कि ग्रुप बी और ग्रुप सी में कितना अंतर है, कितना फ़र्क है, ये भी आप सभी को बताया जाएगा कि ग्रुप बी का मतलब क्या होता है, ग्रुप सी का मतलब क्या होता है, ये आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बता दिया जाए ओनली यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आपको ऑनलाइन मोड ओनली, यानी कि आपको फॉर्म को आवेदन बिल्कुल ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट भी क्या होगी ये भी आपको बताएंगे। इस भर्ती की शुरुआती डेट यहाँ पे आपको बता दिया जाए 15 नवंबर 2024 यानी कि 15 नवंबर 2024 है। दोस्तों इस भर्ती की जो डेट है, जो फॉर्म को आवेदन करने की शुरुआती डेट है और टाइम जो होने वाला है बिल्कुल आपकी 1 बजे यहाँ पे टाइम है, यानी कि 1 AM है आपकी टाइम, यानी कि आपकी जो रात से ही यानी कि जो पंद्रह तारीख की रात होगी, रात से ही आपका फॉर्म को आवेदन करना शुरू हो जाएगा, यानी कि होना शुरू हो जाएगा दोस्तों। यानी कि फॉर्म को आवेदन होना बिल्कुल शुरू हो ही चुका है, आपको पता चल ही गया है कि फॉर्म को आवेदन होना शुरू हो गया है। इस भर्ती की लास्ट डेट जो आपकी होने वाली है चौदह दिसंबर 2024 है दोस्तों। कहने का मतलब यह है कि चौदह बारह दो हज़ार चौबीस इस भर्ती की लास्ट डेट है। और आपको बता दिया जाए जो एंड टाइम है वो आप देख पा रहे होंगे ग्यारह उनसठ यानी कि बारह बजे आपके रात के टाइम आपकी वैकेंसी एंड यानी कि फॉर्म को आवेदन होना एंड यानी कि ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे आइए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए वैकेंसी डिटेल्स के बारे में आपको बता दिया जाए तो यहाँ पे जो वैकेंसी डिटेल्स है, यहाँ पे पोस्ट नेम और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जेंडर और कैटेगरी, वैकेंसी टोटल भर्तियाँ कितनी निकाली गई हैं। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि आपको कितना मंथली आपको सैलरी कितना दी जाएगा, यानी कि इनकम कितना आपका होगा, यानी कि पेमेंट कितना दिया जाएगा, एज आपकी क्या-क्या होने वाली है ये भी आपको बताया जाएगा। तो सिंपल आप लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहेगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट भी आप सभी के क्लियर हो पाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पे सब इंस्पेक्टर टेलीकम्युनिकेशन की जो पोस्टें हैं इसमें मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल यानी कि दोनों कैंडिडेटों के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कैटेगरी जो यहाँ पे आपका निर्धारित किया गया है, यूआर में मेल कैंडिडेट की इकतीस पोस्टें, एससी में बारह पोस्टें, एसटी में टोटल छः पोस्टें, ओबीसी में बारह, इसी प्रकार से आठ, यानी कि टोटल पोस्टें जो यहाँ पे हैं सब इंस्पेक्टर मेल कैंडिडेट में वो अठहत्तर पोस्टें हैं। और सब इंस्पेक्टर जो कि जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो यानी कि सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर की जो सब भर्तियां हैं इनमें टोटल टोटल यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए अठहत्तर पद और फीमेल कैंडिडेट के लिए चौदह पोस्टों पर भर्तियां निकाली गई हैं। टोटल पोस्टें इनकी नाइन्टी टू यानी कि बानवे पोस्टें हैं। इनको मंथली कितना इनकम यानी कि कितना पेमेंट दिया जाएगा, तो शुरुआती वेतन आपकी जो होने वाली है वो यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये है दोस्तों। और शुरुआती वेतन यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये छठवें लेवल के यानी कि छठवीं पेमेंट की आपके मुताबिक एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये यानी कि छठवें लेवल के आधार पर आपकी सैलरी एक लाख बारह हज़ार छः सौ रुपये कर दी जाएगी। ये जो आपकी इस पोस्ट के लिए आवेदन करने की होनी चाहिए वो यहाँ पे बीस से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे आइए बात कर ली जाए हेड कांस्टेबल और टेलीकम्युनिकेशन यानी कि जो हेड कांस्टेबल के पदों पर भर्ती निकाली गई है, आपकी तीन ही भर्तियाँ निकाली गई हैं, एक सब इंस्पेक्टर, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के पदों पर। जो सब इंस्पेक्टर है वो ग्रुप बी की पदों पर यानी कि ग्रुप बी की भर्ती है और यहाँ पे हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल जो है वो आपकी ग्रुप सी की भर्ती है। आपको इतना ध्यान में ज़रूर रखना होगा दोस्तों। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए मेल कैंडिडेट की यानी कि हेड कांस्टेबल मेल और फीमेल, तो यहाँ पे हेड कांस्टेबल की जो मेल की भर्तियाँ हैं यहाँ पे तीन सौ पच्चीस पदों पर भर्ती निकाली गई है और जो फीमेल की भर्ती है वो टोटल अट्ठावन पदों पर निकाली गई है। टोटल टोटल यहाँ पे तीन सौ तिरासी पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। तो यहाँ पे जो मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट को मिला के यहाँ पे हेड कांस्टेबल में तीन सौ तिरासी पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं।
और इनकी जो पेमेंट होगी यानी कि जितना इनको यहाँ पे चार्ज यानी कि पेमेंट दिया जाएगा वो पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में चौथे लेवल के आधार पर आपकी सैलरी कर दी जाएगी। अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे ये ओनली कांस्टेबल यानी कि कांस्टेबल टेक्निक कम्युनिकेशन के पोस्टों पर जो भर्तियाँ निकाली गई इसमें मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे। तो कांस्टेबल में जो यहाँ पे है टोटल चौवालीस पदों पर भर्तियाँ और फीमेल के लिए यहाँ पे टोटल और टोटल यहाँ पे सात पदों पर, तो टोटल यहाँ पे जो आपकी भर्ती हो गई वो इक्यावन पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं दोस्तों। और यहाँ पे आइए आपको आगे बता दिया जाए कि इसमें जो पेमेंट आपको दी जाएगी यानी कि सैलरी आपको दी जाएगी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ तीसरे लेवल के आधार पर आपकी सैलरी इतना कर दी जाएगी। इसमें जो आपकी एज होने वाली है वो अठारह से तेईस वर्ष होगी दोस्तों। और एज में आपको ये बता दिया जाए कि एज में छूट भी दिया जाएगा, जो कि S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओ बी सी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट भी दिया जाएगा दोस्तों। तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। आपकी सबसे बड़ी पोस्ट जो यहाँ पे है वो सब इंस्पेक्टर की है। इसमें आपको इसमें ज़्यादा भर्तियाँ भी आपकी नहीं, टोटल बानवे पदों पर भर्तियाँ हैं और पेमेंट भी आपको इसमें ज़्यादा दिया जाएगा। और एज भी जो आपकी होगी वो बीस से पच्चीस की होगी दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे जो एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं उनके लिए बीस से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे और जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं वो बीस से सत्ताईस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन यानी कि अट्ठाईस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। टेंशन बिल्कुल भी लेने लेना है आपको, आपको सारी जानकारी दी जाएगी। फॉर्म को किस प्रकार से ऑफिशियल वेबसाइट क्या होने वाली है ये भी आपको बताएंगे, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो यहाँ पे आइए आगे आपको बता दिया जाए दोस्तों। तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए I T B P F की जो यहाँ पे भर्ती निकाली गई है इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपको बता दिया जाए, आप देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे आपको सिंपल सा आप देख पा रहे होंगे, आपको सीधा डब्ल्यू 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 डॉट करके आई टी बी पी यहाँ पे I T I T B police dot N I C dot in पर भी आप विजिट कर पाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट को भी चेक कर पाएंगे। यहाँ पे एक्स सर्विस मैन में भी काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, यानी कि एक्स सर्विस मैन की जो यहाँ पे भर्तियाँ हैं दोस्तों उनमें जो पाँच सौ से ज़्यादा पदों पर जो भर्तियाँ, पाँच सौ छब्बीस पदों पर जो आपकी भर्तियाँ निकाली गई हैं, इसमें ये है कि जो इसमें भर्तियां हैं टेन परसेंट एक्स सर्विसमैन के लिए फ़िक्स कर दी गई हैं। इसमें से टेन परसेंट में जो एक्स सर्विसमैन होंगे उनके लिए बिल्कुल फ़िक्स कर दी गई है कि टेन परसेंट में एक्स एक्स सर्विसमैन उनकी ही ओनली भर्तियां होंगी। और दोस्तों यहाँ पे आपको बता दिया जाए अगर आप फे, फेल हो गए हैं तो आपको बिल्कुल भी कुछ भी चांस नहीं है। अगर आप अनफेल हैं यानी कि फेल नहीं है तो आपको इसमें भी कुछ ना कुछ आपको चीज़ें देखने को अलग-अलग मिलेंगी। तो यहाँ पे आइए बात कर ली जाए फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपको किस प्रकार से फॉर्म को आवेदन करना है, तो आपको ये तो पता ही है जो बड़ी पोस्टें हैं उसमें ज़्यादा पैसे भी ज़्यादा लगेंगे आवेदन करने के लिए। तो सिंपल सा आपको बता दिया जाए दो सौ रुपये लगेंगे, वो भी किस पोस्ट के लिए, तो सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए आपके दो सौ रुपये चार्ज लिए जाएंगे। और कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल की जो भर्ती निकाली गई है उनके लिए हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के लिए जो भर्ती निकाली गई उनके लिए बिल्कुल सौ रुपये लगेंगे। एक्स सर्विसमैन के लिए ये बताई जा रही हैं दोस्तों, और यानी कि जो यहाँ पे एक्स सर्विसमैन है उनके लिए ओनली सौ रुपये लगेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आपको आगे बता दिया जाए जो S C S C S T के कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है, वो बिल्कुल भी उनके फ़ीस नहीं ली जाएगी दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर पाएंगे, देख पाएंगे, फॉर्म को भी आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी को आगे बता दिया जाए, आपको पहले ही जो ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसको भी आपको दिखा चुके हैं। और यहाँ पे आपको आ, आ, क्या है कि जो भी कैंडिडेट बोलते हैं कि सर ये भर्ती नहीं आई है, ऑफिशियल वेबसाइट पर भी नहीं आई है, तो उसका नोटिफिकेशन भी हम आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस भर्ती की शुरुआती डेट, लास्ट डेट, और यहाँ पे सब इंस्पेक्टर की जो भर्तियाँ हैं उनमें दो सौ रुपये की चार्ज लिए जाएंगे। और बाकी आल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए, आल पोस्टों के लिए यहाँ पे बिल्कुल भी फीस नहीं की, यानी कि निर्धारित नहीं की गई हैं। आपके आपको यहाँ पे बता दिया जाए कि जो यहाँ पे भर्तियाँ निकाली गई हैं एस I, S C और यहाँ पे कांस्टेबल की, यानी कि एस I यानी कि सब इंस्पेक्टर और एच सी यानी कि हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल की जो आपकी भर्तियाँ आई हैं इसके बारे में ही आपको बताया जाएगा। टोटल पोस्टें यहाँ पे आपकी जो होंगी पाँच सौ छब्बीस पोस्टें हैं, आपको पहले ही बता दिया गया है दोस्तों। और सब इंस्पेक्टर के लिए टोटल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बानवे पोस्टें, हेड कांस्टेबल के लिए तीन सौ तिरासी पोस्टें और यहाँ पे जो कांस्टेबल है उनके लिए इक्यावन पोस्टें आपको पहले भी बता दिया गया है। यहाँ पे आपको ऑफिशियल लाइव प्रूफ दिखाया जाएगा। तो यहाँ पे जो कैटेगरी होगी, कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स ये तो आपको पहले ही बता दिया गया है, जो कि सब इंस्पेक्टर में जो भर्तियाँ यहाँ पे आपकी होंगी टोटल बानवे यानी कि बानवे पोस्टों पर। और यहाँ पे हेड कांस्टेबल की अलग-अलग जो कैटेगरी यहाँ पे होंगी general, OBC, EWS, SC, ST total यहाँ पे आप देख पाएंगे। नोटिफिकेशन को कहाँ से डाउनलोड करना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, आप वहां से जाकर फॉर्म को भी आवेदन कर पाएंगे, आपको प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं लेना है, यानी कि टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए कि ITBP sub inspector के पदों पर भी भर्ती निकालेगी, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। आपको पहले ये बता दिया जाए फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपके सबसे पहले आपकी जो होगी एजुकेशन का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, कम से कम दसवीं और बारहवीं पास के मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए दोस्तों। ग्रेजुएशन कंप्लीट हो वो भी आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए दोस्तों। और आपको बता दिया जाए कि photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए, यानी कि फ़ोटो के बैकग्राउंड पर कोई भी कलर होना चाहिए दोस्तों। आप सभी को यहाँ पे बता दिया जाए कि जो आपका डॉक्यूमेंट होगा वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही यहाँ पे आपको लगेगा, नहीं तो आपका फॉर्म आवेदन करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम आएगी दोस्तों।
और यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तों। PAN card and Aadhaar card भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तों। पैन कार्ड और आधार कार्ड आपके पास नहीं तो प्रॉब्लम नहीं है, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। कोई दूसरा डॉक्यूमेंट यानी कि कोई अदर डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन भी आप कर पाएंगे। सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आपको प्रिंट आउट भी निकाल लेना है दोस्तों, ताकि आपकी कुछ भी गलतियां हुई हों तो आपको टेंशन नहीं लेना हो, आप उसको भी चेंज कर सकें दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आए हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, हम आप सबको रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। जो भी नए कैंडिडेट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें दोस्तों। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।